जब आप ट्रैवल करोगे तो आपको एक महीने की रिटर्न टिकट नहीं लेके जानी है। श्योर शॉर्ट वीज़ा है, उसके ऊपर विश्वास कर लेते हैं और अगर जो सिंपल अपना आपसे एक चार्जेस वगैरह लेके आपकी वीज़ा फाइलिंग करते हैं, आपको उस पर थोड़ा सा ट्रस्ट इश्यूज होते हैं कि पता नहीं काम होगा कि नहीं होगा। करंट अकाउंट खुलवाना है, दस हज़ार पंद्रह हज़ार रुपये दे करके आप अपना मिनिमम बैलेंस पे अपना करंट अकाउंट खुला सकते हो। उसके Hello guys, welcome to back my channel. मेरा नाम है अमन। इस वीडियो में बात करेंगे Canada के tourist visa के बारे में। क्या क्या डॉक्यूमेंटेशन चाहिए, प्रोसेसिंग टाइम क्या है, कौन कौन सी प्रोफाइल आप जो है अप्लाई कर सकते हैं Canada के tourist visa के अंदर और उसका क्या जो है ना अभी सिनेरियो चल रहा है। तो सबसे पहले बात करते हैं आपके जो डॉक्यूमेंटेशन है वो क्या रिक्वायरमेंट होते हैं। अगर आप सेल्फ एम्प्लॉयड हैं तो आप अपने बिजनेस के डॉक्यूमेंट आप लगा सकते हैं, जैसे कि जीएसटी रजिस्ट्रेशन हो गया, उद्यम आधार रजिस्ट्रेशन हो गया, आईएसओ हो गया, ट्रेडमार्क हो गया, अपने आपकी जो बिजनेस की स्ट्रॉन्ग अपने टाइज हैं जो आपके होम कंट्रीज़ के अंदर हैं कि आपका जो बिजनेस है ना वेल सेटल्ड है, उसके आप जितने भी जो डॉक्यूमेंट आप लगा सकते हैं ना वो आप प्रोवाइड कर सकते हैं और बट वो डॉक्यूमेंट आपके जेन्युइन होने चाहिए। इसके अलावा आप अपनी सिक्स मंथ की करंट अकाउंट की स्टेटमेंट आप लगा सकते हैं, सिक्स मंथ की आपको जो है सेविंग अकाउंट की स्टेटमेंट इसके अंदर लगानी है। और इसके अलावा आप अपने होटल की बुकिंग्स आप लगाओगे, कौन-कौन सी प्रोविंस में आपको रहना है और वो ज्योग्राफिकली बिल्कुल करेक्ट होनी चाहिए। कई एप्लीकेंट जो है ना अपना ज्योग्राफिकली प्लान नहीं बनाते हैं, वो करते हैं जी आप तीन दिन हम टोरंटो रहेंगे, तीन दिन हम वैंकूवर रहेंगे। बट अगर आप ज्योग्राफिकली देखो तो टोरंटो से वैंकूवर का जो अपना डिस्टेंस है वो काफ़ी ज़्यादा है। तो जब आप ट्रैवल करते हो Canada के अंदर और अपना प्लान आप शो करते हो तो उसके अंदर प्रॉब्लम आ जाती है। आप या तो टोरंटो से वैंकूवर की आपके पास फ़्लाइट की टिकट होनी चाहिए कि आप जो टोरंटो से वैंकूवर जो है वो फ़्लाइट पे जाओगे। अदरवाइज़ आप अपना नियर बाय जो भी अपना प्रोविंस वगैरह हैं उसमें आप एरिया का अपना ट्रैवल प्लान बना सकते हैं। इसके अंदर आपका travel plan, day wise travel plan भी चाहिए होता है, कवर लेटर भी चाहिए होता है जो आपके लेटर हेड पे बनता है, आपकी जो प्रोप्राइटर है प्रोप्राइटर की स्टैंप लगती है या प्राइवेट लिमिटेड कंपनी है तो उसकी स्टैंप लगती है, डायरेक्टर स्टैंप जो है। तो ये आप अपना जो डॉक्यूमेंटेशन आप लगा सकते हो। इसके साथ साथ आपको नेशनल आईडी, आपके आधार कार्ड की कॉपी जो है वो भी लगानी होगी। तो ये जितने भी आप अपने प्रूफ जो है सॉलिड प्रूफ आप अपना देते हैं वो आपको अपना इसके अंदर अटैच करने होते हैं। आपका पासपोर्ट तो मैंडेटरी है ही है और उसमें सिक्स मंथ की आपकी वैलिडिटी वैलिड होनी चाहिए जब आप अप्लाई करते हैं। तो अगर आपका पासपोर्ट एक साल में एक्सपायर होने वाला है, दो साल में, तो आप उसको रीन्यू करवा सकते हैं। रीन्यू करवाने के बाद आप अपनी फाइलिंग वगैरह जो है वो कर सकते हैं। अब बात करते हैं सैलरीड पर्सन के लिए। सैलरीड पर्सन के लिए डॉक्यूमेंट सिमिलर होते हैं, बस कुछ डॉक्यूमेंट जो है चेंज होते हैं। जैसे उनको छः महीने की अपनी बैंक स्टेटमेंट लगानी होती है। अगर सैलरी अकाउंट है तो सैलरी अकाउंट की छः महीने की स्टेटमेंट आप लगा सकते हैं।
इसके अलावा आपको तीन महीने की आपकी पे स्लिप आपको लगानी है। फॉर्म 16 है तो फॉर्म 16 आपको तीन साल का आप लगा सकते हैं। बिजनेसमैन के लिए आपको आईटीआर देनी पड़ती है, फर्स्ट पेज देना पड़ता है आपको तीन साल का। और जो सैलरीड है उनके लिए फॉर्म 16 चल जाता है, या आप अपने I T R one भी आप लगा सकते हो उसके साथ में। इसके अलावा आपको एक एनओसी या लीव सर्टिफिकेट लेना पड़ता है अपनी कंपनी की तरफ से, जिसका फॉर्मेट होता है कि आप अपना Canada घूमने जा रहे हो और जो भी आप खर्चा करोगे आप अपनी तरफ से खर्चा करोगे अपने सेविंग से, और आप इस तारीख को आकर के अपनी रीज्वाइन करोगे, आपकी पेड जो लीव्स हैं वो अप्रूव्ड हैं या पेड लीव जो है वो अप्रूव्ड हैं। तो इस टाइप से आपका एक एनओसी लेटर बनता है, आपके एचआर डिपार्टमेंट जो है वो आपको बना करके देते हैं। और इसके साथ साथ आपको जो है डे वाइज आइटनरी प्लान हो गया, कवर लेटर है वो आपका प्लेन पेपर पे बनेगा, वो आप अपना सारा कुछ इसके अंदर अटैच कर सकते हो। नेशनल आईडी के अंदर आप अपना जो है आधार कार्ड आप लगा सकते हो, बट फॉर्म के अंदर आपको डिटेल्स वगैरह देनी पड़ती हैं। अगर आपकी कोई ट्रैवल हिस्ट्री है वो भी आपको देनी पड़ती है। अगर आपका जो ट्रैवल आपने किया हुआ है, आपके कुछ पासपोर्ट पे स्टैम्प्स वगैरह लगी हुई हैं, कुछ ई वीज़ाज वगैरह मिले हुए हैं आपको, तो वो भी मैं अपना मैंडेटरी है वो लगाने। अगर आप वो नहीं लगाते हो तो अपना प्रॉब्लम होती है कि कई बारी वीज़ा ऑफिसर के पास इतना अपना केस स्टडी करने का टाइम नहीं होता है कि वो आपका स्टैम्प्स देख लेते हैं, बट वो वीज़ा जो आपके पास मिले हैं ना, वीज़ा अटैच करना भी बड़ा ज़रूरी है। क्योंकि कई एप्लीकेंट का अपना प्रॉब्लम ये हुई है कि उन्होंने अपना कहीं और से जैसे अप्लाई किया तो उन, उनका जैसे दुबई का ट्रैवल था या अपना सिंगापुर का ट्रैवल था, बट उन्होंने सिंगापुर का ना वीज़ा लगाया उसमें, ना दुबई का वीज़ा जो ई वीज़ा आता है वो पीडीएफ के अंदर अटैच नहीं किया था। उन्होंने सोचा कि भाई दुबई की स्टैंप वगैरह लगी हुई है तो हमारा ट्रैक हो जाएगा। बट मैं रिकमेंड करता हूँ कि अगर आपने कहीं ट्रैवल किया हुआ है, आपके पास ई वीज़ा है, चाहे वो किसी भी कंट्री का है, आप वो साथ में अटैच करो और सारे डॉक्यूमेंटेशन के साथ ही आप अपना इसको फाइल को प्रोसीड करो। अभी जो इसका प्रोसेसिंग टाइम चल रहा है वो 34 डेज़ का चल रहा है। Canada प्रोसेसिंग के अंदर ऐसा रहता है कि आपका जो 34 डेज़ अगर बोला है तो आपका जो है टाइमलाइन के पहले भी आ सकता है, टाइमलाइन के बाद भी आ सकता है। तो Canada का जब भी आप वीज़ा अप्लाई करते हैं, अभी जैसे 34 डेज़ का प्रोसेसिंग टाइम है, आपका जो वीज़ा का जो रिज़ल्ट है वो पहले भी आ सकता है 15 दिन में, 20 दिन में, 25 दिन में, और आपका इसका अंदर 40-45 दिन, 50 दिन, 2 महीने तक भी अपना जो है लग सकते हैं। लेकिन 34 डेज़ अभी जैसे चल रहा है तो 34 डेज़ तक अगर आपका रिज़ल्ट नहीं आता है तो उसके ऊपर अगर टाइम हो गया तो हम एक वेब फॉर्म रेज़ कर सकते हैं कि आप वेट कर रहे हो अपने वीज़ा का अपना रिज़ल्ट, तो वो आप अपना एक उसके अंदर हम वेब फॉर्म जो है रेज़ कर सकते हैं। लेकिन 34 डेज़ से पहले कोई भी वेब फॉर्म रेज़ नहीं करना चाहिए हमें। तो ये सारा सिनेरियो अभी है और वीज़ा सक्सेस रेट ये चल रहा है कि अगर आपके डॉक्यूमेंटेशन ऑल गुड हैं, सारे अच्छे अपना पीडीएफ वगैरह बिल्कुल आपने क्लियर स्कैन करके लगाई हुई है, तो वो आपका रिज़ल्ट जो है ना जल्दी आता है। अगर आपने कोई ब्लरर फ़ोटो लगाई है या कोई थर्ड पार्टी एप्लीकेशन का यूज़ किया, जैसे कुछ डॉक्यूमेंट मेरे पास आते हैं, नीचे कैम स्कैनर का अपना जो है ना वो एक वाटर मार्क होता है, वो वाटर मार्क जो है ना आपके पीडीएफ पे नहीं होना चाहिए, बिल्कुल क्लियर आपकी जो है ना आपकी पीडीएफ स्कैन डॉक्यूमेंट होने चाहिए, क्योंकि आप वो डॉक्यूमेंट इंटरनेशनल लेवल के उसके ऊपर यूज़ करना चाह रहे हो, एक इमिग्रेशन ऑफिसर को आप अपना अपने डॉक्यूमेंट भेज रहे हो, तो क्लियर आपके जो है डॉक्यूमेंटेशन स्कैन होने चाहिए। और अगर किसी का visa पहले से कोई रिफ्यूज़ल है, अगर कोई Canada का रिफ्यूज़ल है या कोई भी अपना किसी भी कंट्री का रिफ्यूज़ल है, तो वो क्या होता है कि एप्लीकेंट ये सोचते हैं कि अब हमारा visa लग ही नहीं सकता, हमारा visa जो एक बार रिफ्यूज़ हो गया तो कंट्री से अपना बिल्कुल बैन हो गया, ऐसा कुछ नहीं होता है। आप दोबारा री अप्लाई कर सकते हो, काफ़ी हाई चांसेस होते हैं कि सेकंड टाइम पे आपका visa जो है ना वो ग्रांट हो जाए, अप्रूव्ड हो जाए, क्योंकि जो कमियां होती हैं वो पता चल जाती हैं कि किस तरीके से हमने फाइलिंग की थी, जो डॉक्यूमेंटेशन अपना जो लगाई थी वो क्यों नहीं अपना सक्सेस हुए हैं। आप केस नोट वगैरह भी अपना जो है ना उसमें अप्लाई कर सकते हो रीज़न जानने के लिए। तो ये सारे अपना चीज़ें होती हैं और आप अपना जो है फाइलिंग वगैरह की डिटेलिंग वगैरह भी अपना बेसिस से अपना निकलवा सकते हो। बट अगर आपके पास डॉक्यूमेंटेशन रेडी है, बैंकिंग वगैरह ओके है आपकी, तो आप अपना उसको एक प्रॉपर तरीके से एक ट्रैवल प्लान बना करके आप जो है ना उसको अप्लाई कर सकते हो। बट जब आप अपना ट्रैवल करो तो आपको उसी ट्रैवल प्लान के हिसाब से चलना पड़ेगा। अगर आपने 10 दिन का ट्रैवल प्लान बनाया है, जब आप ट्रैवल करोगे तो आपको एक महीने की रिटर्न टिकट नहीं लेके जानी या 20 दिन की रिटर्न टिकट नहीं लेके जानी होती। आपको एक में दस दिन का अगर ट्रैवल प्लान बनाया तो 10 दिन की आपके पास रिटर्न टिकट होनी बड़ी मैंडेटरी है। अदरवाइज़ आपको जो है दिल्ली एयरपोर्ट पे भी प्रॉब्लम आएगी और Canada के एयरपोर्ट पे भी प्रॉब्लम आएगी। तो ये सारी चीज़ों का आप अपना ध्यान रखना है आपने। कंफर्म्ड आपके पास होटल बुकिंग होनी चाहिए, ट्रैवल इंश्योरेंस होनी चाहिए और कुछ कैश होना चाहिए कैनेडियन डॉलर में या यूएस डॉलर के अंदर, ताकि आप अपना खर्चा जो है वो कर सको। ट्रैवलर कार्ड होने चाहिए या क्रेडिट कार्ड होने चाहिए ताकि आप अपना एक फाइनेंशियल शो कर सको इमिग्रेशन ऑफिसर को, अगर वो आपसे कुछ चीज़ रिक्वायर्ड करते हैं तो। सारी चीज़ों का आपको जो है ना ध्यान रखना पड़ता है visa अप्लाई करने के टाइम पे और ट्रैवलिंग के टाइम पे। और अगर कोई भी आप Canada का visa फाइलिंग वगैरह स्टार्ट करवाना चाह रहे हैं तो आप मेरे से कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। मैं अपनी कॉन्टैक्ट डिटेल जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी डाल दूंगा और आपका ये स्क्रीन पे भी नंबर फ्लैश हो जाएगा, तो उस नंबर पे आप कॉल करके आपके Canada का फाइलिंग वगैरह कर सकते हैं। लेकिन मेरे से वही कॉन्टैक्ट करें जिनके जो डॉक्यूमेंट है ना ओरिजिनल genuine है। अगर आपके पास कोई डॉक्यूमेंट अपना रेडी नहीं है तो आप कंसल्ट कर सकते हैं कि क्या-क्या डॉक्यूमेंट, वैसे मैंने आपको सारा बता दिया है, और इसके लिए अपना डॉक्यूमेंट आप रेडी कर सकते हैं। जो आईटीआर है वो आपके सीए कर देते हैं, एमएसएमई जो है वो सीए कर देते हैं, जीएसटी है वो सीए का काम है, सारा काम अपना जो है आप अपना उनसे करवा सकते हो। करंट अकाउंट खुलवाना है, दस हज़ार पंद्रह हज़ार रुपये दे करके आप अपना मिनिमम बैलेंस पे अपना करंट अकाउंट खुला सकते हो, उसके बाद अपना उस पर ट्रांजैक्शंस वगैरह स्टार्ट कर सकते हो। तो प्रोविज़न ना सारे हैं, किसी consultant को पंद्रह बीस लाख रुपए देने से अच्छा ये है कि आप अपना वो वाला पैसा, कुछ पंद्रह बीस लाख रुपए भी नहीं लगता है।
अपना बहुत ही कम आपके पैसों पे आपकी आई भी हो जाती हैं, genuine आई हो जाती हैं। आपके genuine अपना जो है जीएसटी आपको मिल जाता है, उद्यम अधिकार मिल जाता है आपको। करंट अकाउंट के लिए आपको कोई पैसा अपना नहीं देना, क्योंकि जो पैसा आप देते हो पंद्रह हज़ार रुपये दिया वो आपके अकाउंट में ही है, तो आप वो आप यूज़ कर सकते हो, है ना। तो करंट अकाउंट भी आप खुला सकते हो, उसमें ट्रांजैक्शंस भी आप कर सकते हो। तो genuine सारे रास्ते हैं। देखो हर काम के ना एक सही रास्ता भी होता है और एक गलत रास्ता भी होता है। चॉइस आपकी है कि आपने कौन सा रास्ता चूज़ करना है, गलत रास्ते पे जाना है या सही रास्ते पे जाना है। और ज़्यादातर एप्लीकेंट क्या है, गलत रास्ते पे चलते हैं और पैसे भी ज़्यादा देते हैं, और कुछ एप्लीकेंट है जो सही रास्ते पे चलते हैं उनके पैसे भी कम लगते हैं। तो चॉइस आपकी है, आपने गलत रास्ता चूज़ करना है या सही रास्ता चूज़ करना है, उस रास्ते पे चलो ताकि आपको आगे चल के भी कोई प्रॉब्लम ना आए। अगर आपने फेक डॉक्यूमेंट लगा के अपना कोई वीज़ा लिया है, कल को आप वो सोचो कि भाई वहाँ जाके कन्वर्जन कराएंगे, अगर कोई एम्बेसी आपसे डॉक्यूमेंट री डिमांड कर लेती है कि आप अपनी बैंक स्टेटमेंट दिखाओ या आप अपना जीएसटी दिखाओ, क्योंकि आपके पास वो डिटेल होगी नहीं और वहीं पे आपका जो है ना केस जो है वो ख़राब हो जाएगा। तो इससे अच्छा ये है कि genuine डॉक्यूमेंट के साथ ही अपनी फाइलिंग वगैरह करें। तो आपके पास अगर सारे डॉक्यूमेंट रेडी हैं तो आप कर सकते हो, अदरवाइज़ वेट कर लो, पेशेंस रख लो, वो ज़्यादा बेस्ट है रेदर देन कि आप अपना कोई गलत डॉक्यूमेंट लगा करके आप करो। और एक और चीज़ है कि कोई भी एप्लीकेंट अगर मेरे को कॉल करता है तो मैं पहले ही उनको कंफर्म कर दूं, हमारे जो भी अपना चार्जेस वगैरह होते हैं ना वो फिक्स्ड होते हैं, इसके अलावा कोई hidden charges नहीं है, ना ही हम After visa किसी से पेमेंट लेते हैं, ना कोई डिमांड करते हैं। तो कई एप्लीकेंट के माइंड में ये आता है कि आप After visa पेमेंट नहीं ले रहे तो आपका काम होगा कि नहीं होगा, हमारी फाइलिंग होगी कि नहीं होगी। तो जिनको आ, कुछ एप्ली जिनको कुछ एजेंट अपना जो कहते हैं जी पंद्रह बीस लाख रुपए में श्योर शॉट visa है, उसके ऊपर विश्वास कर लेते हैं, और अगर जो सिंपल अपना आपसे एक चार्जेस वगैरह लेके आपकी visa फाइलिंग करते हैं, आपको उस पर थोड़ा सा ट्रस्ट इश्यूज होते हैं कि पता नहीं काम होगा कि नहीं होगा। खर्चा उनका भी उतना ही आना है, बट उन्होंने श्योर शॉट के नाम पे आपसे पैसे ले लेने हैं और आपने दे देने हैं, बस इतना सा फ़र्क है और कोई बात नहीं है। तो बाकी आपका आपका डिसीजन है, आपने कहाँ से काम कराना है, क्या करना है क्या नहीं, तो वो आप अपना खुद डिसाइड कर सकते हो। और अगर आप अपना ऑनलाइन प्रोसेस करवाना चाहो तो ऑनलाइन प्रोसेस आप कर सकते हो मेरे साथ, जो भी, क्योंकि डॉक्यूमेंटेशन इसके अंदर पीडीएफ्स वगैरह लगती हैं, कोई इसके अंदर आपको अपना फिजिकली सिर्फ आपको बायोमेट्रिक पे जाना पड़ता है, बट उसके लिए कोई ऐसा फॉर्म वगैरह साइन करने मेरे पास नहीं आना पड़ेगा। मैं किसी से अपना किसी का पासपोर्ट अपने पास नहीं रखता हूँ, जो भी एप्लीकेंट होता है एप्लीकेंट खुद वीएफएस ऑफिस जाता है, वहाँ पे बायोमेट्रिक अपना करवाता है, उसके बाद जो है थर्टी फोर डेज़ का जो टाइम प्रोसेसिंग टाइम है वो स्टार्ट होता है। और जो पासपोर्ट सबमिशन का है वो भी एप्लीकेंट अपना खुद जाएगा, appointment वगैरह मैं अपना उसमें अरेंज कर देता हूँ, और उसके बाद अपना एप्लीकेंट खुद जाएगा, पासपोर्ट सबमिट कराएगा, और वो उसकी चॉइस है, वो उसने घर पे डिलीवर कर लेना है या अपने पास अपना पिकअप करने के लिए आना है, तो डायरेक्टली वो एप्लीकेंट जो है खुद अपने अपना पिकअप भी कर सकता है और अपने घर का एड्रेस दे सकता है, डायरेक्टली वीएफएस से उनके घर पे पहुंच जाता है। तो इतनी ट्रांसपेरेंसी के साथ अपना जो है ना अपना मैं चाहता हूँ कि काम होना चाहिए। ऐसा नहीं है कि अपना ऑफिस में सबके पासपोर्ट्स वगैरह मंगा लें, क्योंकि बड़ा इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट है, तो वो एप्लीकेंट के पास ही रहे तो ज़्यादा बेस्ट है। इसीलिए मैं प्रेफर करता हूँ कि वो एप्लीकेंट ही करे और सारी चीज़ें जो है ना उनको प्रोसेस का पता चलता रहता है कि अपना वीएफएस ऑफिस है वो खुद लेकर के आए हैं, तो उनको भी ये होता है कि जेन्युइन अपना जो है ना मेरा वीज़ा है, कोई अपना इसके अंदर कोई फ्रॉड या कोई फेक अपना चीज़ नहीं हो रखी। तो इस तरीके से ट्रांसपेरेंसी के साथ अपना जो है काम करना चाहिए। और अगर आप कोई फाइलिंग वगैरह का प्रोसेस शुरू करवाना चाहते हैं तो आप मेरे से कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। आई होप आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी, इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। वीडियो लाइक कर देना, चैनल जरूर सब्सक्राइब कर देना। Thank you for your love and support.